हेलो गाइस, आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है हमारे नई वीडियो में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे ECS Hungary T10 2024 की जो सीरीज चल रही है इसके सत्तरवें मैच और आज के दिन के दूसरे मैच के बारे में। ठीक है, यह मैच खेला जाएगा Royal Eagles versus Budapest Blinder के बीच मैच खेला जाएगा। मैच की टाइमिंग है ढाई बजे स्टार्ट होएगा इंडियन टाइमिंग के अनुसार। डेट 18 जुलाई 2024 आज ही की है। वेदर की बात करें तो वेदर क्लियर है, बारिश के कोई भी चांस नहीं है। वेन्यू देखें तो जीबी ओवल जॉर्डली गेट हंगरी में मैच खेले जा रहा है, तो आज का इसी वेन्यू पर है। पिच रिपोर्ट की बात करें तो एक आर्टिफिशियल पिच है जिसके बिहेवियर में कुछ भी चेंज नहीं होता, सेम रहती है बैटर और बॉलर के लिए। एवरेज स्कोर की बात करें तो एवरेज स्कोर 120 से लेकर 130 का बनता है। और वेन्यू रिकॉर्ड की बात करें तो इस वेन्यू पर 15 मैच हो चुके हैं, जिसमें से 8 मैच जीते हैं बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने और 7 मैच जीते हैं बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने। यानी बैटिंग फर्स्ट या सेकंड को किसी भी टीम को कोई खास एडवांटेज नहीं है। ठीक है, वीडियो पूरा देखना बिना स्किप करे ताकि आपको दोनों टीमों के बारे में डिटेल में जानकारी हो जाएगी, कौन सी टीम मजबूत है, कौन सी टीम वीक है, किस प्लेयर को कैप्टन बनाना है, किस टीम को किस प्लेयर को वाइस कैप्टन बनाना है, उसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। और दोनों ही टीमों के एक टीम के तीन मैच, एक टीम के दो मैच हो चुके हैं, तो कौन सी टीम ने कैसा परफॉर्मेंस करा उसके बारे में भी आपको सभी जानकारी दे देंगे। ठीक है, साथ ही हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, ज्वाइन कर लेना, ताकि आपको इस मैच से रिलेटेड सारी इंपॉर्टेंट अपडेट मिल जाए, जैसे बैटिंग ऑर्डर, प्लेइंग इलेवन, कोई नया प्लेयर खेलता है तो उसकी स्टेट, साथ ही जो हमारी फाइनल टीम होती है वो टेलीग्राम पर मिलती है। ठीक है, पहले बात करते हैं अपन पहली टीम रॉयल ईगल्स की, जिसके इस टूर्नामेंट में तीन मैच हुए हैं, जिसमें से मात्र एक मैच इनकी टीम जीती है, दो मैच इनकी टीम हारी है। और लास्ट मैच जो खेला गया उसी के हिसाब से हमने बैटिंग ऑर्डर प्लेइंग इलेवन set कर रखा। तो पहला प्लेयर है सिराज दिलबर, जिसने इस टूर्नामेंट के तीनों ही मैचों में ओपनिंग करी थी और तीन मैच में इकसठ रन बनाए। ठीक है, ठीक ठाक प्लेयर है, ट्राई कर सकते हो। और इसके साथ में दूसरा विकेट कीपर बैट्समैन आ रहा है इसी का टीम का फैयाज खान, इसने तीन मैच में अड़तीस रन बनाए। ठीक है, दोनों ओपनिंग कर रहे हैं, दोनों विकेट कीपिंग सेक्शन में, लेकिन आपके लिए मेन अच्छा ऑप्शन रहेगा फैयाज खान, क्योंकि ये विकेट कीपिंग के भी अच्छे खासे पॉइंट दे सकता है। ठीक है, सिलेक्शन की बात करें छियालीस परसेंट है। और पहले सिराज दिलबर का ओवरऑल रिकॉर्ड बताता हूँ तो नौ मैच में इक्यानवे रन है, अट्ठारह की एवरेज से। और फैयाज खान की बात करें तो दस मैच में इक्यानवे रन बनाए, ग्यारह की एवरेज से। दोनों के बराबर है, कुछ बढ़िया परफॉर्मेंस दोनों की ही नहीं है। ठीक है, ओवरऑल रिकॉर्ड में, लेकिन फैयाज खान की एडवांटेज ये है कि आपको विकेट कीपिंग के पॉइंट भी देगा। उसके बाद है गुलरांग तलरेजा, जिसने तीन मैच में बीस रन बनाया है, एक ओवर की गेंदबाजी करी, जीरो विकेट लिए, तो बॉलिंग तो कुछ खास नहीं करवाई है, बैटिंग से भी कुछ परफॉर्मेंस नहीं दे पाई है और सामने वाली टीम भी मजबूत है, तो इसलिए अपन इसको ट्राई नहीं करेंगे। ठीक है, इसका ओवरऑल रिकॉर्ड देखें गुलरांग तलरेजा का तो छः मैच में पचास रन बनाए, दस की एवरेज से। इसके बाद है सचिन चौहान, जिसने तीन मैच में चौंसठ रन बनाए, दो ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए जीरो विकेट लिए। पहले मैच में गेंदबाजी नहीं करवाई, दूसरे मैच में इसने दो ओवरों की गेंदबाजी करवाई थी और लास्ट मैच में भी इसने गेंदबाजी नहीं करवाई, यानी गेंदबाजी इसकी फिक्स नहीं है। ठीक है, लेकिन बैटिंग अच्छी कर सकता है। ओवरऑल रिकॉर्ड की बात करें तो बीस मैच में तीन सौ तिहत्तर रन है, पच्चीस की एवरेज है। इंपॉर्टेंट है क्योंकि अच्छी बैटिंग कर सकता है। सिलेक्शन की बात करें पंचानवे परसेंट है। उसके बाद है सुमित चौहान, दो मैच खेला इस टूर्नामेंट में, छह रन बनाए, ओवरऑल रिकॉर्ड दो मैच में तीस रन का है। इसके बाद है अनूप गुप्ता, जिसने तीन मैच में जीरो रन बनाए, चार ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए तीन विकेट लिए, डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करवाने आता है, इस वजह से इंपॉर्टेंट है। ठीक है, सिलेक्शन की बात करें पंचानवे परसेंट है, बैटिंग का मौका मिलने पर बैटिंग से भी अच्छा खासा कंट्रीब्यूट कर सकता है। इसके बाद है अरविंद कुमार, जिसने दो मैच में आठ रन बनाए, एक ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए एक विकेट लिया और बॉलिंग खाली लास्ट मैच में करवाई थी एक ओवर की। इसको दूसरा ओवर भी मिलता है लेकिन उससे पहले ही मैच खत्म हो गया था, ठीक है, इसलिए इसको दूसरा ओवर नहीं मिला। इसके बाद है अश्विनी सासी, जिसने दो मैच में तीन ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए चार विकेट लिए, या एक विकेट टेकर गेंदबाजी क्योंकि डेथ में गेंदबाजी करवाता है, ठीक है। सिलेक्शन की बात करें 87 परसेंट है, बिल्कुल आपको पिक करना है। ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो दो मैच में चार ओवर तीन विकेट। उसके बाद है अजय जायसवाल, जो लास्ट वाला मैच ही खेला था जिसमें दो ओवरों की गेंदबाजी करवाई, एक विकेट लिया। ओवरऑल रिकॉर्ड देखें दस मैच में पंद्रह ओवर आठ विकेट। मिडल ओवर्स में गेंदबाजी करवा रहा है, इस वजह से अगर आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद है बिबक सिंह, जिसने दो मैच में तीन ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए एक विकेट लिया। यह एक अच्छा गेंदबाज है, विकेट टेकर गेंदबाज है। सिलेक्शन की बात करें चौंतीस परसेंट है, लेकिन गेंदबाजी आपको कंफर्म करा के देगा स्टार्टिंग ओवर्स में। ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो बारह मैच में अट्ठारह ओवर सोलह विकेट। उसके बाद है रिबोन जॉर्ज, जिसने एक ही मैच खेला था लास्ट वाला, एक ओवर की गेंदबाजी कराई, विकेटलेस गया। ओवरऑल रिकॉर्ड एक मैच में दो ओवर दो विकेट है। तो यहाँ से रॉबिन जॉर्ज और अजय जायसवाल में से किसी भी एक प्लेयर को और चाहो तो ट्राई कर सकते हो, ठीक है। फिलहाल के लिए पांच अपन ने सेलेक्ट कर लिए। बेंच पर से कोई सा भी प्लेयर खेलेगा तो उसके स्टेट्स तो आपको टेलीग्राम पर मिल ही जाएंगे या वीडियो को पोस्ट करके आप देख सकते हो। बात करते हैं, क्योंकि उनका स्क्वाड बड़ा है इसलिए टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होना आपके लिए जरूरी है। बात करते हैं दूसरी टीम बुडापेस्ट ब्लाइंडर्स की, जिसके इस टूर्नामेंट में दो मैच हुए और दोनों के दोनों मैच इनकी टीम बढ़िया मार्जिन से जीती थी, ठीक है। मजबूत टीम है और इस टूर्नामेंट की बेहतरीन टीमों में शामिल है, ठीक है। लास्ट मैच जो खेला गया उसी के हिसाब से हमने बैटिंग ऑर्डर प्लेइंग इलेवन सेट कर रखा है इस टीम का भी। ओपनिंग कर रहा है अब्बास गनी। तो अब्बास गनी ने इस टूर्नामेंट में दो मैच में छियासी रन बनाए, चार ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए एक विकेट लिया है। एक लौता कैप्टन वाइस कैप्टनसी का चॉइस है, सेलेक्ट भी करना है, कैप्टन वाइस कैप्टन भी बनाना है, क्योंकि बैटिंग भी कर रहा है साथ ही दो ओवरों की गेंदबाजी भी दे रहा है। सिलेक्शन देखे छियानवे परसेंट है, बिल्कुल आपको पिक करना है। इसका ओवरऑल रिकॉर्ड भी शानदार है, इक्यावन मैच में छह सौ पैंतीस रन है, अट्ठारह की एवरेज से तिरसठ ओवर की गेंदबाजी, तीस विकेट, ठीक है। उसके बाद है कलूम अकरुल गोड़ा, ठीक है, जिसने दो मैच में अस्सी रन बनाए, चार ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए जीरो विकेट लिए। यह भी आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर रहा है। ओवरऑल रिकॉर्ड बारह मैच में एक सौ तीन रन, अट्ठारह की एवरेज से पंद्रह ओवर की गेंदबाजी, सात विकेट, बिल्कुल पिक करना है और अच्छा ऑलराउंडर है। सिलेक्शन की बात करें सत्तासी परसेंट है, ओपनिंग ही कर रहा है, साथ ही गेंदबाजी भी करवा रहा है, इंपॉर्टेंट। उसके बाद है असंका वली गमागे, जिसने दो मैच में सतहत्तर रन बनाए, यह भी अच्छी बैटिंग कर रहा है और अच्छी स्ट्राइक रेट से रन बनाता है, ठीक है, इसलिए आपको इसको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना। सिलेक्शन सत्तासी परसेंट है। ओवरऑल रिकॉर्ड सत्तावन मैच में पाँच सौ छिहत्तर रन है, उन्नीस की एवरेज से उन्नीस ओवर की गेंदबाजी, नौ विकेट। उसके बाद है अली फरासत, जिसने दो मैच में छः रन ही बनाए, कुछ बैटिंग का खास मौका भी नहीं मिल रहा। अगर ट्राई करना है तो ग्रैंड लीग में आप इसको फर्स्ट बैटिंग में ट्राई कर सकते हो, जब इसके बैटिंग आने की उम्मीद रहेगी। लेकिन सेकंड बैटिंग में अगर सामने वाली टीम इतनी मजबूत तो है नहीं कि ज़्यादा स्कोर बना पाएगी, तो ऊपर के तीन प्लेयर इतने तगड़े हैं कि वो आसानी से चेस कर सकते हैं, इसकी बैटिंग नहीं आएगी। तो इसको फर्स्ट बैटिंग में ट्राई करना, सेकंड बैटिंग में आप ड्रॉप कर देना। और इस टूर्नामेंट में दो मैच में छः ही रन बनाए, ओवरऑल रिकॉर्ड भी कुछ खास नहीं है, पैंतालीस मैच में तीन सौ अड़तालीस रन है, बारह की एवरेज से। उसके बाद है उमर जाहिद, जिसने दो मैच में चौदह रन बनाए। अगर बॉलिंग करवाता तो इंपॉर्टेंट रहता है, वरना कोई इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि नंबर पाँच पर बैटिंग कर रहा है और बॉलिंग बिल्कुल नहीं करा रहा। ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो 20 मैच में 38 ओवर 23 विकेट, ओवरऑल मैच में इसने गेंदबाजी करवाई है, ठीक है। इसके बाद है अली हसन यलमाज, जिसने एक ही मैच खेला था लास्ट वाला, जिसमें एक ओवर की गेंदबाजी कराई, 0 विकेट लिए। ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो 43 मैच में 246 रन है, 72 ओवर की गेंदबाजी, 36 विकेट। बैटिंग और बॉलिंग दोनों ठीक ठाक कर सकता है। उसके बाद है कामरान वाहिद, एक ही मैच खेला था लास्ट वाला, जिसमें 2 ओवर की गेंदबाजी कराई, 1 विकेट लिया। ट्राई कर सकते हो क्योंकि गेंदबाजी करवाई थी, ठीक है। और सामने वाली वीक टीम है तो विकेट भी ले जा सकता है। सिलेक्शन की बात करें 32% है। ओवरऑल रिकॉर्ड 30 मैच में 63 रन, 50 ओवर की गेंदबाजी, 15 विकेट, यानी बॉलिंग तो कंफर्म कराएगा लेकिन विकेट इसको कम मिलते हैं, तो अगर आप चाहो तो इसको ड्रॉप भी कर सकते हो। उसके बाद राहुल गोयल, 2 मैच खेला है, बैटिंग बॉलिंग नहीं करी। ओवरऑल रिकॉर्ड 26 मैच में 86 रन, 24 ओवर की गेंदबाजी, 8 विकेट। उसके बाद है उस्मा कलरेजा कज, कजेला, जिसने 2 मैच में बैटिंग बॉलिंग नहीं करी। ओवरऑल रिकॉर्ड इसका अच्छा है, 17 मैच में 361 रन, 28 की एवरेज। अगर टॉप 4 में बैटिंग करता है तो अपन इसको ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद इब्रार अहमद, 2 मैच में 3 ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए 0 विकेट लिए, या भी आपको 2 ओवरों की कंफर्म गेंदबाजी दे रहा है, ठीक है। ट्राई करना है। सिलेक्शन 21% है। ओवरऑल रिकॉर्ड 8 मैच में 9 ओवर 5 विकेट। इसके बाद है लास्ट प्लेयर संदीप मोहनदास, जिसने 2 मैच में 4 ओवरों की गेंदबाजी करवाई है, 1 विकेट लिया। स्टार्टिंग ओवर्स में आपको गेंदबाजी दे रहा है, बिल्कुल पिक करना है। ओवरऑल रिकॉर्ड 54 मैच में 96 ओवर 43 विकेट, यानी बॉलिंग कंफर्म डालता है। सिलेक्शन देखें 83% है। इसके बाद बेंच पर से कोई सा भी प्लेयर खेलेगा तो उसके स्टेट्स आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएंगे, ठीक है। बात करते हैं टीम की, जो जो इंपॉर्टेंट है अपन ने सभी को सेलेक्ट कर लिया। कैप्टन वाइस कैप्टन से आपको इस मैच में कोई ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब्बास गनी को कैप्टन बनाना है, यहाँ से के अकलू अकरुल गोड़ा को कैप, वाइस कैप्टन बनाना है। फिलहाल के लिए डेमो टीम आप सेव कर लो। डेमो टीम में फाइनल टीम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। अगर टीम में चेंज नहीं होता है तो यह हमारी फाइनल टीम भी हो सकती है, ठीक है, क्योंकि सब हमने इंपॉर्टेंट प्लेयर ही सेलेक्ट करे हैं, ठीक है। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि आपको इस टूर्नामेंट से रिलेटेड सारे वीडियो मिल जाएंगे। दिन के 5 मैच होता है तो हम पांचों के वीडियो बनाते हैं ताकि किसी भी मैच में आपको टीम बनाने में दिक्कत ना आवे। और इस मैच से रिलेटेड सारी जानकारी आपको टेलीग्राम पर मिलेगी, जैसे batting order, playing 11, toss update और जो हमारी फाइनल टीम होती है वो। धन्यवाद।